अस्सलाम वालेकुम grade 5, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब घर पे रह के खूब एंजॉय कर रहे हैं और साथ ही साथ तमाम वीडियो लेसन्स को देखकर इनमें दिया गया जितना भी काम है उसको कंप्लीट कर रहे हैं। बच्चों, my name is Rida Khalid और आज हम मिलके पढ़ने वाले हैं यूनिट नंबर 1 अपनी ओपीई बुक का। तो आइए आज के लेसन को स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, grade 5, आज हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर 1 की। यूनिट नंबर 1 का नाम है एक्सपेडिशंस। इस लफ्ज को दोबारा सुन लें, एक्सपेडिशंस। एक्सपेडिशंस का मतलब क्या होता है मैं यहाँ बोर्ड पे लिख देती हूँ आपके लिए। एक लफ्ज आपने सुना होगा, मुहिम, कि हम कहते हैं कि एक मुहिम चलाई जा रही है किसी स्पेसिफिक या किसी खास काम के लिए या किसी बात को मनवाने के लिए, किसी काम को पूरा करने के लिए। तो जो एक्सपेडिशंस होती हैं ये एक ऐसी गैदरिंग है, नॉर्मली हम कहते हैं कि बहुत सारे लोग मिलके एक जर्नी पे, एक सफर पे जाते हैं और उस सफर में वो क्या करते हैं, डिफरेंट लोकेशंस यानी मुख्तलिफ मकामात पर रहते हैं, वहाँ कैंपिंग की जाती है और बहुत सारी बातें आज एक्सपेडिशंस के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो अभी के लिए सिर्फ इतना समझ लें कि लफ्ज एक्सपेडिशन का मतलब है मुहिम और इसकी जमा उर्दू में लिखी जाती है मुहिमात। अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ जमा भी लिख के बता देती हूँ। ठीक है, मुहिमात क्या है इसकी जमा और मुहिम क्या है इसका सिंगुलर यानी इसका वन वर्ड। ओके, एक्सपेडिशन यहाँ तक हमें समझ आ गया, वेरी गुड। अच्छा, अगली बात देख लें, हम कर रहे हैं लेसन नंबर 1 जो कि है पेज नंबर 2 पे। बच्चों, लेसन नंबर 1 में ज्यादा प्रैक्टिस एक्सरसाइज इस तरह से दी गई है कि हम उसको बोल के प्रैक्टिस करें। तो हम क्या कर सकते हैं इस वीडियो लेसन में, मैंने जो बातें यहाँ लिखी हैं हम सिर्फ उन्हीं को प्रैक्टिस करेंगे, बाकी की चीजें अगर आप चाहते हैं कि आप प्रैक्टिस करें तो आप प्रैक्टिस कर लें, कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, सबसे पहले आप आ जाएं अपनी बुक के टॉप राइट कॉर्नर पे, यानी आपकी बुक के पेज के लेफ्ट साइड पे यहाँ पर आपको नजर आ रहा है ये लिखा हुआ vocabulary ग्रामर। vocabulary में हमें ये पता चलेगा कि वो कौन से ऐसे लफ्ज हैं जिनके बारे में हमने इस पूरे यूनिट में पढ़ना है। इस बात का मतलब ये है कि लेसन नंबर 1 से लेके लेसन नंबर 5 तक किस तरह के लफ्ज इस्तेमाल किए जाएंगे, क्या वो नए लफ्ज हैं, क्या वो नई vocabulary है जो आज हम सीखने वाले हैं। तो यहाँ लिखा है एक्सपीडिशन इक्विपमेंट, यानी मुहिम पे जाने के लिए जो साजो सामान इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में हमने पढ़ना है। मुहिम पर जाने के लिए इस्तेमाल होने वाला साजो सामान। ना सिर्फ जाने के लिए बल्कि वहां पर रहने के लिए और जिस मकसद के लिए जाया जा रहा है उस मकसद को पूरा करने के लिए भी जो साजो सामान इस्तेमाल होगा उसकी बात करेंगे। कुछ words मैं यहाँ लिख देती हूँ, कैंप, माउंटेन्स, या हम वर्ड देखते हैं माउंटेनियर्स। माउंटेनियर कौन होते हैं? हाँ जी, कोह पैमा। जो ये लफ्ज मैंने बोला है इसका मतलब है ऐसे लोग जो कोह यानी पहाड़ पे चढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा जी, हमें दो मेन words पता चल गए। इसके अलावा जितनी भी vocabulary है वो हम लेसन टू में देखने वाले हैं, ठीक है बच्चों। अच्छा, अगली बात हम देखते हैं ग्रामर की। ग्रामर के अंदर हमने दो बातें देखनी है। पहली बात तो ये है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। इसके लिए जो हम हेल्पिंग वर्ब या ऑक्सिलरी वर्ब इस्तेमाल करते हैं वो क्या होती है? हैज के साथ हम इस्तेमाल करते हैं एक वर्ब, वर्ब के साथ लगाते हैं आईएनजी। तो ये बात हमें पता चल गई, पहली बात आएगी हैज की, उसके बाद दूसरी बात आएगी वर्ब की, वर्ब के साथ आपने क्या अटैच करना है? आईएनजी। तो ये हमें यहाँ तक एक एग्जाम्पल पता चल गई प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में किस तरह की वर्ब किस तरह का एक्शन बताया जाता है, ठीक है। उसके अलावा एक तो हमने ये बात बता दी और दूसरी बात ये देख लें, हैज के साथ बीन, ठीक है, बीन के साथ आगे यहाँ पर क्या लगेगी? वर्ब, वर्ब के साथ आगे क्या लगेगा? आईएनजी। तो ये बात हमें पता चल गई हैज, हैज के बाद दूसरी बात बीन, बीन के बाद तीसरी बात वर्ब, और वर्ब के साथ क्या लगाना है? आईएनजी। समझ आ गई? इस बात को हम प्रैक्टिस करेंगे अपने lesson number two, lesson number four और लेसन फाइव में, ठीक है। अगली बात देख लें, अब आते हैं एक्सरसाइज की तरफ। आप जल्दी से अपनी बुक के ऊपर एक्सरसाइज नंबर वन को देखें। एक्सरसाइज वन में लिखा है talk about the pictures, what have they just done. जो लफ्ज यहाँ लिखा है जस्ट, अब इसके बारे में मैं आपको बताने लगी हूँ, इसको मैं इसके साथ रिलेट करके बताऊंगी, ठीक है। जस्ट डन, ऐसे काम जो अभी अभी किए हैं, यानी कि अगर मैं कह रही हूं कि I have just said this, मैंने तो अभी अभी ये बोला है, और I have just had my lunch, मैंने अभी अभी अपना लंच किया है। तो जो लफ्ज है जस्ट, इसका क्या मतलब है? अभी, यानी अभी अभी, ठीक हो गया। अब इनको क्या हमने पढ़ना है साथ रिपोर्टेड ऑर्डर्स। रिपोर्टेड ऑर्डर्स के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं बच्चों। रिपोर्टेड ऑर्डर्स ऐसे ऑर्डर्स होते हैं जो किस तरह किए जाते हैं, किसी चीज के लिए आपको ऑर्डर दिया जा रहा है, आपको कहा जा रहा है कि ये काम आपने करना है, ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पर आप देखें कुछ लोग एक एक्सपीडिशन पे गए हैं, ठीक है, मेरी बात गौर से सुने। कुछ लोग मिलके एक मुहिम पे, एक एक्सपीडिशन पे गए हैं और वहां पर ये एक्शंस हो रहे हैं।
ठीक है, अब ये जो एक्शंस हो रहे हैं आपकी बुक में पिक्चर्स के साथ दिए गए हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ sentences लिखे हैं, हम इनको देखेंगे, पढ़ेंगे, मैं आपको इनका मीनिंग बताऊंगी और आप साथ-साथ अपनी बुक पे दी गई पिक्चर को देखेंगे। ठीक है, number one, he is just broken his spade. उसने अभी-अभी अपनी स्पेड यानी वो बेलचा जिसके साथ क्या करते हैं हम, डिग करते हैं, ठीक है, खोदते हैं, उसने अभी, अभी अभी अपनी स्पेड को तोड़ दिया है। Okay, two, he is just hurt his fingers with a hammer. With a hammer हमें ये जो बात है ये हमें क्लू दिया गया है कि कैसे उसने अपने हाथ को हर्ट किया, अपनी उंगलियों को चोट पहुंचाई या नुकसान पहुंचाया। Okay, number three, he is just found a coin. उसको अभी अभी एक सिक्का मिला है। ठीक है, okay. Number four, she is just dropped her knife. उसने अभी अभी एक छुरी या अपनी छुरी, हर नाइफ लिखा है, अपनी छुरी को गिरा दिया है। Number five, she is just put up a clothes line. उसने अभी अभी कपड़े डालने के लिए या कपड़े सूखने डालने के लिए एक लाइन या एक रस्सी बांधी है। Number six, she is just cut her hand. उसने अभी अभी अपना हाथ काट लिया यानी चोट लग गई। Number seven, he is just lit a fire. Lit a fire का मतलब है उसने अभी अभी आग जलाई। ठीक है, okay. Number eight, he is just fallen off a cliff. वो अभी अभी एक क्लिफ से, एक ऊंचाई से गिर गया। ओके, तो यहां तक हमें ये आठ एक्शन होते हुए नजर आ गए हैं। यहां पर हमने सिर्फ ये बात सीखी कि जस्ट का यूज कैसे किया जाता है। एक बात मैं आपको बता दूं, सारे sentences के अंदर जस्ट कहाँ लिखा हुआ है? हमारे फ्रेजल वर्ब या वर्ब से पहले, ठीक है। और वर्ब की कौन सी वाली फॉर्म यहाँ लिखी है? फॉलन। हाँ जी, past form, very good. Past form किसकी लिखी है? ऑफ वर्ब। ये बात मैं आपको बता दूं। और कहीं-कहीं तो फ्रेजल वर्ब इस्तेमाल किया गया है, जैसे यहाँ लिखा है फॉलन ऑफ। तो जस्ट हमेशा किससे पहले आएगा? वर्ब से पहले। हम यहाँ लिख लें जस्ट और उसके बाद क्या लिखेंगे हम? वर्ब। और वर्ब की कौन सी फॉर्म? वेरी गुड, पास्ट की। तो ये बात अगर आप चाहें तो अपनी बुक के ऊपर इसको लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं, ताकि आपको फ्यूचर में या आगे आने वाले लेसन्स में मसला ना हो। अच्छा, अब आ जाएं पेज थ्री की तरफ। हम करने जा रहे हैं lesson number two. Lesson two हमारा है words के मुतालिक, यानी हमने देखना है कि वो कौन सी vocabulary है, कैसे words हैं जो हमने पढ़ने हैं। अच्छा, exercise number one, listen and find the words, then listen and repeat. यानी एक दफा जब मैं आपको पढ़ के बताऊंगी तो ये words आपने अपनी बुक पे ढूंढने हैं। देन लिसन एंड रिपीट, फिर आपने दोबारा से, यानी जैसे जैसे मैं पढ़ रही हूँ आपने उसको पढ़ना है और सुनना है और रिपीट करना है। ठीक है, देखना है कि क्या आपको इन लफ्जों की, इनके मानी की, इनकी पिक्चर की समझ आई है। ठीक है, ओके, पहला काम स्टार्ट करते हैं। कैन ओपनर, ऐसा एक लफ्ज जो कहाँ इस्तेमाल किया जाता है? कैन कहते हैं एक डब्बा, एक टिन। आपने देखा होगा फूड कैन्स होते हैं, तो फूड कैन को ओपन करने के लिए एक आला या एक इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है। आप अपनी बुक के ऊपर ये पिक्चर में भी बना हुआ देख रहे हो कि कैन ओपनर कैसा दिखता है। इसको इस्तेमाल किया जाता है टिन के कैन्स को ओपन करने के लिए। फूड कैन्स होते हैं, बेवरेजेस यानी ड्रिंक्स के कैन होते हैं, उनको ओपन करने के लिए। Okay, number two, sledge. Sledge कहते हैं एक ऐसा लकड़ी का इंस्ट्रूमेंट जिसके ऊपर क्या किया जाता है, जिसको बर्फ में इस्तेमाल किया जाता है कि उसके ऊपर सामान रख के बर्फ में घसीटा जा सके। ठीक है, ओके। नंबर थ्री, बैकपैक। ये तो सबके पास होता है, स्कूल का बैकपैक होता है ना सबका, बिल्कुल ऐसा एक बड़ा सा बैग जिसके अंदर आपकी जरूरत की सारी चीजें हैं। आप अपने बैकपैक्स लेके स्कूल भी आते हैं, तो स्कूल आने के लिए आपके पास उसमें हर चीज मौजूद होती है। आपकी पेंसिल्स हैं, आपकी कॉपीज, आपकी वर्कशीट्स, आपकी स्टेशनरी, एवरीथिंग is there, हर चीज आपके बैग में होती है। तो जो बैकपैक है, एक तो स्कूल वाला बैकपैक हो गया, एक बैकपैक इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि जब हम टूर्स पे जाते हैं, ठीक है, तो टूर पे जाने के लिए एक बहुत बड़ा सा बैग हम तैयार करते हैं, उसमें अपने कपड़े रखते हैं, अपनी टूथब्रश रखते हैं, अपने थोड़ा बहुत खाने पीने का सामान रखते हैं, अपने जूते रखते हैं, यानी वो सारी चीजें जो आप अपने लिए रखते हैं और जिसको आपने लेके जाना है दो से तीन या उससे ज्यादा दिनों के लिए कहीं रहने के लिए जा रहे हैं आप, तो एक्सपीडिशन पे बैकपैक लेके जाया जाता है। Okay, fourth one, day pack. अब ये कौन सा पैक है? एक तो हो गया बैकपैक जिसमें सारा कुछ है पूरे ट्रिप के लिए, चाहे वो चार दिन का है चाहे पांच दिन का। एक होता है डे पैक जिसको लेके आपने वन डे टूर पे जाना है। जब हम स्कूल में वन डे ट्रिप्स पे जाते हैं तो हमारी मिस कहती है एक छोटा सा बैग आपने लाना है जिसमें लंच रखना है, वाटर बॉटल रखनी है, मास्क रखना है, बस। ठीक है, तो वो जो छोटा सा बैग होता है ना जो एक दिन यानी सुबह से शाम तक के लिए इस्तेमाल करना है, उसको डे पैक कहते हैं। वो बैक पैक से छोटा होता है, बैक पैक तो बड़ा होता है। समझ आ गई? Okay, number five, ice axe. ऐसी एक कुल्हाड़ी या कुल्हाड़ा जिसको किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? बर्फ को तोड़ने के लिए या बर्फ को हटाने के लिए। ठीक है, जब बहुत ठंडे इलाकों में बहुत ज्यादा बर्फबारी होती है तो बहुत ऊंची बर्फ क्या होती है, जम जाती है, तो उसको तोड़ के हटाने के लिए, रास्ता साफ करने के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता है? आइस एक्स। या अगर आप इस चीज को ऐसे देखें, बहुत बड़े बड़े आइस क्यूब्स जो होते हैं, बहुत बड़े, ठीक है, उनको तोड़ के जब आप बर्फ वाली दुकान पे उनको देखते हैं तो उनको तोड़ने के लिए भी आइस एक्स इस्तेमाल किया जाता है। वो छुरी तो नहीं यूज करते, वो एक बहुत बड़ा एक्स लेते हैं और उसके साथ उसको तोड़ते हैं आइस ब्लॉक्स को। नंबर सिक्स, कंपास। सबको पता है कि कंपास किस लिए यूज की जाती है। कंपास हम यूज करते हैं डायरेक्शंस के लिए, नॉर्थ, वेस्ट, ईस्ट, साउथ, ये जो डायरेक्शंस हैं इनके लिए हमारे पास एक कंपास होती है और ये कंपास कौन यूज करता है ये हम आज देखने वाले हैं। ठीक है, स्टोव, चूल्हा।
सबको पता है स्टोव किस लिए इस्तेमाल होता है? खाना पकाने के लिए। और जो एक्सपीडिशंस करने वाले लोग हैं वो क्या करते हैं, साथ चूल्हा भी लेके जाते हैं, क्योंकि वहां पर घर की तरह चूल्हा तो नहीं होता, तो गैस स्टोव जो आपने देखा है पिक्चर के अंदर, देखें गैस सिलेंडर है, सिलेंडर के ऊपर क्या बना हुआ है, सिलेंडर के ऊपर आपको नजर आ रहा है चूल्हा, ठीक है। तो ये उस स्टोव की बात हो रही है। लास्ट वन, स्लीपिंग बैग। जब बहुत ठंडे इलाकों में आप एक्सपीडिशन के लिए या इवन ट्रिप्स के लिए भी जाते हैं तो जो लोग वहां जाके रहते हैं बहुत ठंड में वो सो नहीं सकते, तो वहां पर वो स्लीपिंग बैग यूज करते हैं, जो किस तरह के बने हुए होते हैं, पैराशूट के बने हुए होते हैं, उसके अंदर हीटिंग लगी हुई होती है या गर्म पानी उसमें रख के उसके अंदर सोया जाता है, पानी के अंदर नहीं, बैग के अंदर पानी रखा जाता है, ठीक है। तो इस तरह के स्लीपिंग बैग्स होते हैं जैसे छोटे बच्चे यूज करते हैं ना, दोनों तरफ से जिप अप करते हैं, ऊपर तक जिप करते हैं, यानी प्रॉपरली कवर होके आप सो जाए, वो बहुत गर्म होता है, ठीक है। तो बच्चों ये आठ जो words थे मैंने आपको इनके बारे में सारी बातें बता दी हैं, पिक्चर में भी आपने देख लिया होगा। अब इसको देख के हमने करनी है एक्सरसाइज नंबर टू। हाँ जी, तो एक्सरसाइज टू है complete the sentences with words from the exercise one. Exercise one में जो अभी हमने words पढ़े हैं बच्चों, उनको यूज करते हुए हमने क्या करना है, हमने ये एक्सरसाइज पूरी करनी है। sentences हमारे पास दिए गए हैं, कुछ कुछ words मिसिंग हैं, उनको हमने यहाँ लिखना है। बहुत आसान काम है, हमें वो सारे words आते हैं। आइए इसको शुरू करते हैं। A dash shows you where the north is. Hmm, direction की बात, आप मुझे बताएं कि कौन सी चीज में आपको पता चलेगा कि नॉर्थ डायरेक्शन कहाँ है। बिल्कुल कंपास। तो जल्दी से आप लिख लें अपनी बुक्स के अंदर compass. Okay, number two, if you camp in the mountains you need a dash at the night. अगर आप माउंटेन्स के अंदर पहाड़ों में कैंप लगा रहे हैं तो आपको रात में क्या चाहिए होगा? हाँ जी, अभी मैंने बताया है, स्लीपिंग बैग, ठीक है, ओके जी। Number three, most campers carry a small dash for cooking meals. जो कैंपर्स होते हैं, जो कैंप करते हैं, वो अपने साथ छोटा सा क्या लेके जाते हैं फॉर कुकिंग मील्स, खाने बनाने के लिए, अ स्मॉल स्टोव। ओके जी। Number four, a dash holds everything that you need for a week's holiday. गौर से देखें, एक हफ्ते की छुट्टी है तो कौन से वाला बैग चाहिए? हाँ जी, a backpack. Number five, a dash holds a few things that you need for a day trip. Few things, थोड़ी सी चीजें, डे ट्रिप एक दिन का ट्रिप, तो ऐसी कौन सी चीज है जो हमारी एक दिन की चीजों को होल्ड कर लेगी, अपने अंदर रख लेगी? इसका मतलब है हमारा day pack. Okay, number six, you use a dash to open a can of fish. मैंने कहा था ना फूड के कैन्स होते हैं, तो कैन को ओपन करने के लिए क्या चाहिए होगा?
Okay, number seven, to cut steps in the ice mountaineers need and dash. मैंने आपको बताया था कि जब आइस बहुत ज्यादा आ जाती है रास्तों पे, सड़क के ऊपर, तो माउंटेन यानी पहाड़ पे चढ़ने वाले लोग पहाड़ के ऊपर जो बर्फ होती है उसको तोड़ने के लिए क्या यूज करते हैं? हाँ जी, ice axe. Next, you use a dash to pull people और गुड्स अक्रॉस स्नो और आइस। हमने बात की है कि बहुत ठंडे इलाकों में चीजों को घसीट के एक जगह से दूसरी जगह लेके जाया जाता है और किस चीज के ऊपर उसको रखते हैं? स्लेज के ऊपर। ठीक है, ओके, समझ आ गई यहाँ तक? ऑलराइट, हाँ जी, तो अब हमने जो एक्सरसाइज करनी है वो है exercise number four. Exercise number four के बारे में मैं आपको बता दूं, write the plural forms of these nouns in your notebook in alphabetical order. एक बात जो आपको यहाँ लिखी हुई नजर आ रही है वो है अल्फाबेटिकल ऑर्डर। इसका मतलब है कि हमने कैसे लिखनी है इन words को, A B C D E F and so on. ठीक है, हमने यानी कि देखना है इन लेटर्स को लिखने से पहले, इन words को लिखने से पहले कि ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में रहे। इस बात का मतलब ये है कि हम हर वर्ड का पहला लेटर देखेंगे। पहला लेटर ए होगा तो लिख देंगे, उसके बाद बी सी डी, इसी तरह। आपने अल्फाबेटिकल ऑर्डर की एक्सरसाइजेस बच्चों पहले भी की होंगी, ठीक है, तो हमने आज वही काम करना है। एक दूसरी बात मैं आपको बताती चलूं कि जब हमने इनके प्लूरल बनाने हैं तो प्लूरल बनाते हुए हमने एक बात जहन में ये रखनी है कि यहाँ पर दो लफ्ज लिखे हैं, कंपाउंड वर्ड है बस स्टॉप, तो एक ऐसी जगह जहां पर बसेस आके रुकती हैं यानी बस स्टॉप। तो एक बात आपने याद रखनी है, यहाँ पर जो फर्स्ट वर्ड लिखा है यानी पहली जो नाउन लिखी है वो समझ लें कि एडजेक्टिव है, ठीक है। इस बात का मतलब ये है कि पहली नाउन हमें बता रही है कि वो जो स्टॉप है या दूसरी नाउन है वो किस तरह की है। तो जब नाउन को डिफाइन किया जा रहा है तो इसका मतलब यह है कि पहली नाउन को हम एडजेक्टिव ट्रीट करेंगे, एडजेक्टिव को प्लूरल नहीं बनाया जाता। वेरी गुड। इसी तरह हमने दूसरी वाली नाउन को क्या करना है, हमेशा बनाना है प्लूरल। प्लूरल्स कैसे बनाने हैं ये तो आपको पता है, यहाँ पर कैसे प्लूरल बनाने हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। अब हमने इस काम को कैसे करना है, सबसे पहले बच्चों आप अपनी बुक्स के अंदर इस काम को ऐसे करेंगे, यहाँ पर इन्हीं words के आगे हम प्लूरल्स बना लेंगे और प्लूरल्स बनाने के बाद जब लिस्ट में इन words को लिखेंगे तब हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखेंगे, ठीक है। चलें इस काम को स्टार्ट करते हैं। बस स्टॉप्स, एड्रेस बुक्स, ठीक है, स्लीपिंग बैग्स, पोस्ट ऑफिसेज, swimming pools, car parks, okay, alarm clocks and can openers. सारे words के सेकंड words के आगे हमने क्या लिख दिया है? एस लगा दिया है, हमने बना दिए हैं प्लूरल। अब आप देखें कि इन words को हमने किस तरह लिखना है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। हम सबसे पहले ए से स्टार्ट करते हैं। ए, एड्रेस बुक्स, ओके, हम नंबर भी देते जाते हैं साथ साथ। Number two, alarm clocks, alarm clocks, ठीक है। उसके बाद कोई और ए का वर्ड है? नहीं। उसके बाद B, number three, bus stops. Number four, B word है कोई? No. C, can openers. Number four, can openers. Okay, number five, next word हम देखते हैं। सी से हमारे पास एक और वर्ड है कार पार्क्स, तो हम इसके बाद लिखेंगे कार पार्क्स, ठीक है। फाइव words कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट नंबर सिक्स, अब इसके बाद देखें एबीसी को अपने माइंड में रिकॉल करते जाएं, ए बी सी डी इस तरह, ताकि आपको पता चले कि नेक्स्ट आने वाला अल्फाबेट कौन सा है, ठीक है। हमने सी तक लिख लिया, डी है, E F G H I J K L M N O P. We have a word with P, हमारे पास पी से एक वर्ड है पोस्ट ऑफिसेस। पी से कोई और वर्ड है हमारे पास? No. Let's move on. Number seven, okay, P Q R S. अब एस पे हमारे पास बच्चों दो words हैं, एक है स्लीपिंग बैग्स, एक है हमारे पास स्विमिंग पूल। आपने एक चीज जहन में रखनी है बच्चों कि हम जब ये देखते हैं कि फर्स्ट लेटर दोनों words के सेम है, तो ये कैसे पता चलेगा कि अब पहला वर्ड कौन सा लिखना है? तो ये बात जहन में रख लें कि हम इस वर्ड के अगला लेटर देखते हैं, यानी एस से अगला लेटर क्या है? डब्ल्यू, यहाँ पर एस से अगला लेटर है एल, तो हम देखेंगे कि एबीसी के अंदर एल पहले आता है या डब्ल्यू पहले आता है। हाँ जी, डेफिनेटली एल पहले आता है, तो हम एल वाला वर्ड पहले लिखेंगे, स्लीपिंग बैग्स, और नंबर एट पे लास्ट पे आ जाएगा स्विमिंग पूल्स। ऑल राइट, तो यहाँ तक बच्चों हमने ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट कर ली। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का लेसन आपको पसंद आया होगा और इस लेसन में जितने भी काम थे वो सब आपने मेरे साथ सॉल्व किए होंगे। बच्चों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो लेसन में, तब तक के लिए अपना काम करते रहिए, खुश रहिए, अल्लाह हाफिज।